राज्यसभा में स्मृति ईरानी ने देवी दुर्गा के अपमान का मुद्दा उठाया तो इसी मामले से जुड़ा अहम खुलासा भी हुआ है कि साल 2013 में Mahishasur Diwas कार्यक्रम में BJP के सांसद Udit Raj शामिल हुए थे। खुद Udit Raj ने भी माना कि वो अक्टूबर 2013 में Mahishasur Diwas कार्यक्रम में शामिल हुए थे। हालांकि उन्होंने ये कहा है कि तब मैं BJP में नहीं था, मैंने 2014 में पार्टी ज्वाइन की थी।
मैं जब सामाजिक कार्यकर्ता था तब मैं गया था, और जब से BJP में आया तब से तो मैं गया नहीं। तो ये जो स्मृति ईरानी जी का बयान है, एक राजनीतिक बयान है, पॉलिटिकल बयान है, और इसका जवाब पार्टी ही दे सकती है। फिर भी मैं जवाब दे रहा हूं। मेरे सामाजिक विचार है, बाबा साहब के, डॉक्टर अंबेडकर के सामाजिक विचार थे। उन्होंने जाति व्यवस्था की कड़ी निंदा किया, जबरदस्त प्रहार किया। लेकिन बाबा साहब की उन चीजों को ये लोग नहीं कोट करते हैं कि धारा 370 के खिलाफ होते और किसी तरीके से वो आज अगर उनकी विचारधारा को अप्लाई किया जाए तो जेएनयू में जो लोग हैं इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होती है। फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन का मतलब यह नहीं कि पाकिस्तान जिंदाबाद, अफजल गुरु जिंदाबाद, इसकी निंदा मैं करता हूं। जहां तक सामाजिक विचार है वो अपने व्यक्तिगत विचार होते हैं। मैं पार्टी के पार्टी जब पार्टी में आया तो पूरी तरह से पार्टी के विचारों से सहमत हूं, लेकिन एक सामाजिक विचार अलग होते हैं। वो पहले के थे, पहले 10 साल 5 साल पहले मैं क्या किया क्या करता हूं वो अलग बात है। लेकिन जब पार्टी के प्लेटफॉर्म में हूं तो पार्टी के विचार से सहमत हूं। तो सवाल संदर्भ अलग अलग है, फिर भी मैं जवाब दे रहा हूं, लेकिन संदर्भ अलग अलग।
BJP सांसद Udit Raj ने उस कार्यक्रम में अपनी मौजूदगी को लेकर अपनी सफाई दे दी, लेकिन उनकी पार्टी BJP का भी कहना है कि उस वक्त वो BJP में थे ही नहीं।
Udit Raj भी महिषासुर का जो एक कार्यक्रम जेएनयू में 2013 में हुआ था उसमें शामिल हुए थे और अब विपक्ष इस बात को लेकर।
2013 में वो हमारी पार्टी के एमपी नहीं थे।
नहीं, मुझे मालूम नहीं है कहाँ से महिषासुर जो है आ गया है, मुझको मालूम नहीं। जिन लोगों को भारतीय संस्कृति का ज्ञान नहीं वो इस तरह की फालतू बातें करते हैं। और ये हम लोगों को एक लेसन लेने के लिए, एक पाठ लेने के लिए, ये सीखने के लिए बातें हैं कि हम लोगों को अगर जब कभी इस प्रकार की असुर प्रवृत्ति का नाश करना हो तो हम सब लोग अगर महिलाओं को भी हथियार उठाने की जरूरत है तो हथियार उठाना चाहिए।